जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का अपनी YouTube channel free knowledge nineteen ninety eight पर। साथियों, आप सभी को जल्दी आरपीएफ पर एसआई पोस्ट के लिए जल्दी आपको वैकेंसी देखने को मिलने वाली है। एसआई और constable पोस्ट पर आपको जो है constable पोस्ट और एसआई पोस्ट के लिए आपको जल्दी वैकेंसी देखने को मिलने वाली है रेलवे पर। साथियों, बहुत सारे लोग कमेंट्स कर रहे थे कि इसकी क्या क्या क्वालिफिकेशन होती है, क्या एज लिमिट होता है, क्या हाइट होता है, मतलब फिजिकल के बारे में आप लोग बहुत कमेंट्स कर रहे थे। तो मैं इस वीडियो में आपको फिजिकल के बारे में पूरा वीडियो बनाने वाला हूं और आपका जो भी क्राइटेरिया रहने वाला है आरपीएफ और constable में उसकी ए टू जेड जानकारी इस पर मैं देने वाला हूं। वीडियो पर लास्ट तक बनी रहिएगा और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि ऐसे ही भर्ती की न्यू अपडेट आपको हमारे चैनल पर मिलती रहे। साथियों, सबसे पहले हम पोस्ट की बात करें, आरपीएफ new vacancy की जो आपका कंप्लीट डिटेल है, जिसमें सबसे पहले हम एसआई की बात करें, आपका एसआई पोस्ट आने वाली है आरपीएफ में, तो इसमें आपका जो है टू थाउजेंड प्लस वैकेंसी आपको देखने को मिलने वाली है। एसआई जो पोस्ट आपकी इसमें आने वाली है उस पर, ठीक है साथियों, सब इंस्पेक्टर की आपकी पोस्ट रहने वाली है। और यहाँ पर हम पोस्ट की बात कर लेते हो, देखिए टोटल वैकेंसी आपको दिया हुआ है दो हज़ार आपको देखने को मिलने वाला है। टोटल दो हज़ार पोस्ट आपको देखने को इसमें मिलेगा। साथियों, इसमें कौन कौन से कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, ऑल ओवर स्टूडेंट के लिए है, मेल और फीमेल इसको दोनों अप्लाई कर सकते हैं। और आपका जो मोड रहेगा, अप्लाई मोड रहेगा, आपका जो फॉर्म फिलअप किए जाएंगे ऑनलाइन मोड पर आपको ये फॉर्म फिलअप किए जाएंगे। ऑल ओवर इंडिया के लिए यह वैकेंसी रहने वाली है। साथियों, अगर हम बात कर लें फ़ी स्केल की, तो यहाँ पर मैं साथियों आप जो यदि जनरल और O B candidate O B C candidate है तो आपको पाँच सौ रुपये इसमें लगने वाला है फॉर्म का। और यदि आप S T S C female candidate है तो आपका जो है ढाई सौ रुपये आपका इसमें फॉर्म अप्लाई के लिए लगने वाला है। ठीक है, ऑनलाइन मोड आपका जो है रहेगा इसमें। साथियों, अब हम एज लिमिट की बात कर लेते हैं, तो इसमें एज लिमिट क्या रहने वाला है। बहुत सारे लोगों को जो है एज लिमिट के बारे में नहीं पता है, वो बहुत से कमेंट कर रहे थे कि आरपीएफ में constable और एसआई के लिए क्या एज लिमिट रहने वाला है। पहले हम एसआई की बात करें साथियों, तो इसमें आपका जो है बीस से पच्चीस ईयर तक आपका एज रहने वाला है मिनिमम मिनिमम आपका बीस ईयर और मैक्सिमम आपका पच्चीस ईयर रहने वाला है। यहाँ पर मैं बात करूँ तो ये तो आपका जनरल के लिए जनरल के लिए आपका जो है बीस से पच्चीस ईयर आपका जो है एज रहने वाला है। और ओबीसी की बात करूं तो आपको तीन ईयर की छूट दी जाती है, तो मतलब आपका अट्ठाईस ईयर इसमें ओबीसी का एज रहने वाला है। और एसटी एससी को इसमें पाँच फाइव ईयर की छूट दी जाती है, तो मतलब आपका जो एज रहने वाला है तीस ईयर का रहने वाला है। ठीक है साथियों, आप मैं आपको मैंने एज बता दिया हूँ कि ओबीसी, जनरल और एसटी एससी का कितना एज इसमें रहेगा करके। आपको इसमें एज में छूट भी दिया हुआ है, देखिए एज रिलैक्सेशन दिया हुआ है जो गवर्नमेंट तरफ से आपको छूट दी जाती है। यहाँ पर आप और देख सकते हो, मैंने आपको जो बताया हूँ वही इसमें बताया गया है कि जनरल ई डब्ल्यू एस के लिए बीस से पच्चीस ईयर तक एज रहेगी और ओबीसी के लिए पच्चीस से अट्ठाईस ईयर तक रहने वाली है और एस टी एस सी के लिए बीस से तीस ईयर तक रहने वाली है। अब हम एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें साथियों, तो यहाँ पर जो आपका क्वालिफिकेशन आपका ग्रेजुएशन मांगा हुआ है, आप यहाँ देख सकते हो candidate should have passed graduate form by recognised board of university, मतलब आपका जो है ग्रेजुएशन लेवल पर इसका फॉर्म अप्लाई होगा। अब हम यहाँ एजुकेशन एबिलिटी की बात करें तो आप देख सकते हो सब इंस्पेक्टर के लिए आपका जो है पास्ट ग्रेजुएशन आपका लेवल पास होना चाहिए तो ही आप इसको अप्लाई कर सकते हो। सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें साथियों तो आपका सबसे पहले रिटन एग्जाम होगा, उसके बाद आपका फिजिकल टेस्ट होगा, इसके बाद आपका मेडिकल एग्जामिनेशन होने का होगा, फिर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और आपका जो है फाइनल मेरिट लिस्ट आएगी। ठीक है साथियों, यहाँ पर और आपको मैं आगे और डिटेल बताऊंगा कि फिजिकल आपका कैसा होने वाला है। फिजिकल की बात करें मेल और फीमेल की, तो मेल के लिए आपका one point six kilometre race होगी, जिसमें आपको मेल को सिक्स मिनट थर्टी सेकेंड में क्वालिफाई करना है। आपको बारह फीट का लॉन्ग जंप करवाया जाएगा और हाई जंप तीन फीट नौ इंच का करवाया जाएगा। और फीमेल का जो है रेस रहने वाला ग्राउंड रहेगा आपका आठ सौ मीटर का, जिसमें आपको चार मिनट पर क्वालिफाई करना है और लॉन्ग जंप आपका नौ फीट का रहने वाला है और तीन फीट का हाई जंप आपका इसमें रहेगा। अब यहाँ पर हम हाइट और चेस्ट की बात कर लेते हैं। जनरल और ओ बी सी के लिए एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर हाइट रहेगी और फीमेल का जो एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर हाइट रहेगी। एस टी के लिए आपका जो एक सौ साठ सेंटीमीटर हाइट रखा गया है और फीमेल के लिए एक सौ पचपन सेंटीमीटर। नॉर्थ ईस्ट वाले कैंडिडेट के लिए एक सौ बासठ पॉइंट फाइव सेंटीमीटर है और एक सौ पचपन सेंटीमीटर फीमेल के लिए है। अब चेस्ट की बात करें साथियों तो चेस्ट यहाँ पर मेल के लिए रहेगा सेवेंटी नाइन से एट्टी फोर सेंटीमीटर रहेगा और फीमेल का इसमें नहीं दिया हुआ है। फीमेल का चेस्ट आपका बताया नहीं गया नहीं गया इस पर नोटिफिकेशन पर। ठीक है, अब हम सब्जेक्ट की बात कर लेते हैं तो आपका कौन कौन सा सब्जेक्ट कैसा कैसा आपका जो है जो है कौन कौन से टॉपिक इसमें पूछे जाते हैं और कितने मार्क्स के आपका क्वेश्चन आने वाले हैं। सबसे पहले हम सब्जेक्ट की बात कर लें। जनरल अवेयरनेस से आपको पचास क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, पचास मार्क्स के क्वेश्चन रहेंगे। अर्थमेटिक मैथ्स आएगी, ठीक है, अर्थमेटिक मैथ्स से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, पैंतीस क्वेश्चन आएंगे, वो भी पैंतीस अंक के रहेंगे। जनरल इंटेलिजेंट एंड रीजनिंग से आपका पैंतीस क्वेश्चन रहेगा और वो भी पैंतीस मार्क्स के रहेंगे। टोटल साथियों आपको एक सौ बीस क्वेश्चन देखने को मिलने वाले हैं, एक सौ बीस अंक और आपको टाइम दिया जाएगा नब्बे मिनट का। ठीक है साथियों, नब्बे मिनट में आपको एक सौ बीस क्वेश्चन करना है। ठीक है साथियों, तो आप मैं आपको एक बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़ बताने वाला हूँ। आप सभी को पता है आर पी एफ की जो वैकेंसी होती है वो रेलवे कंडक्ट करता है। ठीक है, रेलवे के द्वारा कंडक्ट कराई जाती है, चाहे rpf constable हो, आरपीएफ एस आई हो, आरपीएफ I S I हो, ठीक है, I S O. ठीक है साथियों, तो ये सभी हो ये सभी वैकेंसियों को रेलवे कंडक्ट करवाता है। तो साथियों अभी आपको पता है railway D group, railway D group का एग्ज़ाम नहीं हुआ है। आप रेलवे डी ग्रुप के एग्ज़ाम जैसे ही होंगे तो इन वैकेंसियों को जल्दी आपको देखने को मिलने वाली है आरपीएफ एसआई की और constable की। तो साथियों ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है कि इसके टेंटेटिव डेट अप्रैल में बताया गया है कि अप्रैल में इसका नोटिफिकेशन जारी हो जाएगा, अवेलेबल सून दिखाया जा रहा है। तो साथियों आपका जो है अप्रैल में यदि नोटिफिकेशन नहीं आया तो आपको मैं एक एग्जैक्ट डेट बता देता हूँ। यदि रेलवे डी ग्रुप के आपके पेपर जल्दी हो जाएंगे तो एक महीने बाद उसका जो है आपका रेलवे rpf constable और एसआई के भी आपको फॉर्म देखने को जल्दी मिलेंगे, क्योंकि आप सभी को पता है rpf constable और आरपीएफ एसआई की वैकेंसी जो है रेलवे डी ग्रुप कंडक्ट कराता है। जैसे ही यदि आपके रेलवे डी ग्रुप के एग्जाम हो जाएंगे तो आपको जल्दी rpf constable और एसआई की वैकेंसी देखने को मिलेगी। अगर आप आरपीएफ एसआई और constable की तैयारी कर रहे हैं तो आप अपनी तैयारी पर लग जाएंगे, आपको जल्द ही rpf constable और आरपीएफ एसआई की वैकेंसी देखने को मिलने वाली है। I hope आपको समझ आया होगा, तो तैयारी करिए, आपको जल्दी इस वैकेंसी देखने को मिलने वाली है। जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।